शरीर जला देने वाली गर्मी, जीना दूभर कर देने वाली गर्मी, ऐसी गर्मी कि मानो सूर्यदेव पृथ्वीवासियों से प्रतिशोध ले रहे हों। मार्च से शुरू हुआ गर्मी का ये प्रहार अभी भी जारी है, लेकिन जैसे प्यासे को जल मिलने की भांति ही आज राजधानी दिल्ली समेत उत्तर भारत के कई शहरों में मूसलाधार बारिश और तेज हवाएं चली, जिससे यहां के लोगों ने राहत की सांस ली। दिल्ली से लेकर यूपी तक, हरियाणा से लेकर उत्तराखंड तक पूरे उत्तर भारत में रिकॉर्ड तोड़ गर्मी पड़ रही है। गर्मी से राहत तलाशते लोगों पर इंद्रदेव ने अपनी कृपा बरसा दी है। बारिश आज हो गई है। दिल्ली में सुबह पांच बजे शुरू हुई बारिश के चलते तापमान सुबह सुबह 18 डिग्री सेल्सियस तक दर्ज किया गया, जो कुछ दिनों पहले से 45 से उनचास डिग्री के आसपास था। लेकिन जैसे हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, वैसे ही इस बारिश ने भी सामान्य लोगों के जीवन को दो तरह से प्रभावित किया। एक तरफ जहां लोगों को चिलचिलाती हुई धूप से थोड़ा आराम मिला, तो वहीं दूसरी तरफ बारिश के कारण कई समस्याओं का भी सामना करना पड़ा। जगह-जगह जल भराव और ट्रैफिक जैम के कारण शहरियों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ा। सबसे पहले आपको दिखाते हैं राजधानी दिल्ली का हाल। सरकार और प्रशासन के लाख दावों के बावजूद भी हर बार की तरह इस बार भी बारिश के कारण राजधानी दिल्ली में एक प्रकार से फिर से लोगों को समस्याओं का सामना करना पड़ा, क्योंकि जो इंतजाम हुए थे उनकी पोल एक बार फिर से खुल गई। यहाँ के आईटीओ इलाके और राव तुलाराम इलाके में जलभराव की वजह से गाड़ियां सड़कों पर रेंगती हुई नजर आईं। वहीं हौजखास इलाके में कई पेड़ भी अपनी जड़ों से उखड़ गए। ऐसा ही हाल दिल्ली से सटे एनसीआर में भी देखने को मिला। ghaziabad और noida में भी एक और जहां लोगों को राहत महसूस हुई, तो वहीं आम लोगों को अपने रोजमर्रा के कार्यों में जाने में परेशानियां भी हुई। noida में कुछ पेड़ भी गिरे दिखे। हरियाणा के गुरुग्राम में भी बारिश के कारण हुए जलभराव के कारण लोगों के सामने काफी दिक्कतें आईं। देवभूमि उत्तराखंड में भी बारिश के कारण मौसम खुशगवार हो गया। राजधानी देहरादून में मूसलाधार बारिश और तेज हवाओं के कारण लोगों को सुकून मिला। बाबा केदार के धाम में भी चार धाम यात्रा के बीच जमकर बारिश हुई। एक तरफ मैदानी क्षेत्रों में बारिश ने तापमान को गिरा दिया, तो वहीं पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी भी हुई। हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में बर्फबारी होने से तापमान में काफी गिरावट दर्ज हुई। मौसम के करवट बदलने से लोगों को राहत भी मिली और कुछ जगह बारिश आफत का सबब भी बनी। बीते दिनों बारिश और आंधी के कारण काफी जानमाल का नुकसान हुआ था, इसलिए आप सभी अपना ख्याल रखिए और सुरक्षित रहिए।